यदि हम सिंपल शब्दों में कहें, जो धारा के प्रवाह में रुकावटें आती हैं उसी को हम प्रतिरोध कहते हैं। यानी कि इस प्रतिरोध की सहायता से हम धारा को कंट्रोल कर सकते हैं और विद्युत परिपथ में धारा को नियंत्रित करने के लिए एक से अधिक प्रतिरोधों का इस्तेमाल किया जा सकता है। आपने पंखे के रेगुलेटर को देखा है? जब हम पंखे का रेगुलेटर वन में रखते हैं तब पंखा धीरे-धीरे चलता है, यानी कि उसमें जो धारा प्रवाहित हो रही होगी वो कम होगी। जब हम दो में करते हैं तो पंखा तेज चलने लगता है, इसका मतलब धारा का प्रवाह वहाँ बढ़ जाता होगा। तीन चार इस प्रकार हम पंखे के रेगुलेटर को बढ़ाते जाते हैं तो पंखा तेज चलने लगता है, मतलब धारा का प्रवाह वहाँ पर अधिक होने लगता होगा। या यूँ कहें कि हम एक में प्रतिरोध का मान अधिक रखते हैं, यानी कि उस धारा के मार्ग में रुकावट अधिक रखते हैं। दो में कम हो जाता है, तीन में और कम, चार में और कम, और इस प्रकार पंखे की गति बढ़ती जाती है क्योंकि उसमें धारा का मान भी बढ़ने लगता है। अब एक से अधिक प्रतिरोधों को किस प्रकार हम जोड़ सकते हैं? तो हमारे पास दो प्रकार के संयोजन हैं, या यूँ कहें तो दो तरीके से हम प्रतिरोधों को जोड़ सकते हैं। पहला है श्रेणी क्रम संयोजन, यानी कि सीरीज कॉम्बिनेशन। मान लीजिए आपके पास तीन प्रतिरोध हैं, आर वन, are to और आर थ्री. अब इनको आपको जोड़ना है, तो आप लगातार एक के बाद एक जोड़ रहे हैं, यानी पहले वाले प्रतिरोध के अंतिम सिरे को दूसरे वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से, वैसे ही दूसरे वाले प्रतिरोध के अंतिम सिरे को तीसरे वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से। तो इस प्रकार का कॉम्बिनेशन कहलाता है सीरीज कॉम्बिनेशन, यानी कि श्रेणी क्रम संयोजन। अब श्रेणी क्रम संयोजन में जब लगातार एक के बाद एक प्रतिरोध जोड़े जाते हैं तो यहाँ पर धारा के प्रवाह के लिए केवल एक ही मार्ग होता है। धारा का प्रवाह मतलब आवेशों के प्रवाह के लिए केवल एक ही मार्ग होता है। अब इन संयोजन में हम विभवांतर लगाते हैं। मान लीजिए आपने V विभवांतर लगाया है, तो इस प्रकार के संयोजन में परिपथ में बहने वाली धारा का मान तो एक रहता है, लेकिन हर प्रतिरोध में विभवांतर का मान अलग-अलग होगा। मान लीजिए आपने इस संयोजन में इस स्रोत के द्वारा V विभवांतर लगाया है, बहने वाली धारा का मान I है और R1, R2 और R3 तीनों प्रतिरोधों में विभवांतर का मान क्रमशः V1, V2 और V3 है। तो हम लिखेंगे V बराबर V1 plus V2 plus V3। अब ओम के नियम के अनुसार V बराबर होता है R into I, R प्रतिरोध और I बहने वाली धारा। तो ओम के नियम से हम लिख सकते हैं V1 बराबर IR1, V2 बराबर IR2 और V3 बराबर IR3। और यदि इस पूरे परिपथ में बहने वाली धारा का मान I है, लगाया गया कुल विभवांतर V है, तो हम लिखेंगे V बराबर IR, जहां पर R ये तीनों प्रतिरोधों को जोड़ने के बाद इस परिपथ का परिणामी प्रतिरोध होगा, जिसको हम तुल्य प्रतिरोध के नाम से भी जानते हैं। और यह कितना होगा वही हमको निकालना है। जब तीनों को हमने लगातार एक के बाद एक जोड़ा तो इसका कुल प्रतिरोध, परिणामी प्रतिरोध क्या होगा वही हम ज्ञात करने वाले हैं। अब ये सारा मान इस समीकरण में रख देते हैं। V के जगह पे लिखेंगे I R, V one के जगह में I R one, V two के जगह पे I R two, V three के स्थान पर I R three. अब इस समीकरण में देखें तो यहाँ पर I common ले सकते हैं और दोनों पक्षों से I का मान कैंसिल करने पर हमें मिलेगा R बराबर R one plus R two plus R three. मतलब इस कुल संयोजन का जो परिणामी प्रतिरोध होगा, तुल्य प्रतिरोध होगा, वो प्रत्येक प्रतिरोध के कुल योग के बराबर होगा, या यूं कहें बीजगणितीय योग के बराबर होगा। तो जब इस प्रकार श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ा जाता है, उनका बीजगणितीय योग निकाला जाएगा तो कुल प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है। अब दूसरे प्रकार का संयोजन, जिसे हम समानांतर संयोजन यानी कि पैरेलल कॉम्बिनेशन कहते हैं। अब आपके पास वही तीन प्रतिरोध हैं, R1, R2 और R3। अब हमको इसे दूसरे तरीके से जोड़ना है। कैसे जोड़ेंगे? हम तीनों प्रतिरोधों के सामने के सिरे को एक साथ जोड़ेंगे और उसके अंतिम सिरे को एक साथ जोड़ेंगे। जब इस प्रकार सभी प्रतिरोधों के पहले सिरे को एक साथ और अंतिम सिरे को एक साथ जोड़ा जाता है तो ये सारे प्रतिरोध दो ही बिंदु के बीच में होते हैं। और जब इसमें विभवांतर लगाया जाए, यानी कि बैटरी स्रोत लगाया जाए और धारा को प्रवाहित किया जाए, तो उस समय जब धारा इन तीनों के संधि पर पहुंचेगी तो उस समय धारा के प्रवाह के लिए तीन मार्ग हो जाएंगे। वो ऊपर वाले रास्ते पे भी जाएगी, बीच वाले में भी जाएगी और नीचे वाले परिपथ में भी प्रवाहित होगी, क्योंकि परिपथ तो पूर्ण है।
अब यहाँ पर धारा का विभाजन हो जाएगा। धारा अलग-अलग परिपथ में इसके प्रतिरोध के आधार पर अलग-अलग मात्रा में बहेगी। जिस रास्ते में प्रतिरोध का मान कम होगा उस रास्ते में धारा का मान अधिक होगा और जिस रास्ते में प्रतिरोध का मान अधिक होगा वहाँ पे धारा का मान कम होगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस बैटरी द्वारा प्राप्त की गई धारा तीन रास्तों के आधार पर तीन भागों में बंट जाएगी, यानी I बराबर होगा I one plus I two plus I three. अब ओम के नियम के अनुसार हम जानते हैं V equal to I R, तो यहाँ से I बराबर हो जाएगा V बटे आर। अब इस पूरे परिपथ का तुल्य प्रतिरोध माना कि हम R लेते हैं, मतलब तीनों को जब हम समानांतर क्रम में जोड़ देते हैं उसके बाद मान लीजिए इसका कुल प्रतिरोध, परिणामी प्रतिरोध R है, तो हम लिखेंगे I बराबर V अपॉन I। अब इस चित्र अनुसार हम देखें तो तीनों प्रतिरोध R1, R2 और R3 में अलग-अलग धारा प्रवाहित हो रही है। मान लीजिए R1 में प्रवाहित होने वाली धारा I1 है, R2 से प्रवाहित होने वाली धारा I2 और R3 से प्रवाहित होने वाली धारा I3 है। अब ये तीनों ही प्रतिरोध दो समान बिंदुओं के बीच में ही जोड़े गए हैं। इसका मतलब ये तीनों प्रतिरोधों के सिरों के मध्य जो विभव अंतर है वो एक ही होगा और वो उतना ही होगा जितना हमने इस बैटरी द्वारा दिया है। यानी कि इस पहले परिपथ में भी विभव का मान V होगा, दूसरे परिपथ में भी विभव अंतर का मान V होगा और तीसरे में भी विभव अंतर का मान V ही होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे I1 बराबर V अपॉन आर वन, वैसे ही I2 बराबर V अपॉन are to और I3 बराबर V upon are three. इस मान को हम इस समीकरण पे रख देते हैं तो हमें मिलेगा V upon R बराबर V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. अब यहाँ देखें तीनों टर्म में V common है, V common लेने पर दोनों पक्षों से कैंसिल करने पर हमें मिलेगा वन अपॉन आर बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो इस प्रकार हम देखें कि इस परिपथ के कुल प्रतिरोध का व्युत्क्रम वो सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होगा। और जब हम व्युत्क्रम का योग ले रहे हैं इसका मतलब तुल्य प्रतिरोध का मान कम होगा। तो जब श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है, जबकि समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो तुल्य प्रतिरोध का मान घट जाता है।
बच्चों, आज मैं आपके सामने विद्युत धारा और परिपथ के दो क्रियाकलाप करने वाली हूँ। इस क्रियाकलाप को करने के लिए मैंने इस बोर्ड पर तीन प्रतिरोध लिए हैं। आप देख सकते हैं बच्चों, प्रतिरोध ए बी जिसका नाम मैंने रखा है आर वन, प्रतिरोध सी डी जिसका नाम रखा है मैंने are to, और प्रतिरोध ई एफ जिसका नाम मैंने रखा है आर थ्री. अब बच्चों, इन तीनों प्रतिरोधों को मैं आपके सामने जोड़ने वाली हूँ। इन प्रतिरोधों को हम दो तरीके से जोड़ सकते हैं। सबसे पहले तो इस प्रतिरोध को मैं लगातार एक के बाद एक जोड़ूंगी। लगातार एक के बाद एक कैसे जोड़ेंगे हम? हम प्रतिरोध आर वन के अंतिम सिरे को दूसरे प्रतिरोध are to के पहले सिरे से जोड़ेंगे और वैसे ही दूसरे प्रतिरोध are to के अंतिम सिरे को तीसरे प्रतिरोध आर थ्री के पहले सिरे से जोड़ेंगे। इस प्रकार जब हम प्रतिरोधों को लगातार एक के बाद एक जोड़ते हैं बच्चों, तो इस क्रम को हम कहते हैं श्रेणी क्रम संयोजन। तो आओ बच्चों, इनके आपके सामने मैं इन तीनों प्रतिरोधों को जोड़ती हूँ और देखते हैं कि तीनों को जोड़ने के बाद इन प्रतिरोधों के संयोजन से तुल्य प्रतिरोध कितना मिलता है, इन प्रतिरोधों पर क्या परिवर्तन आता है। इसके लिए मैंने यहाँ पर आपके सामने लिया है एक बैटरी और आप देख सकते हैं बच्चों, हमारे पास एक अमीटर है और एक वोल्ट मीटर है। और आप देख सकते हैं बच्चों, हमारे पास इस अमीटर और वोल्ट मीटर तथा बाकी प्रतिरोधों को जोड़ने के लिए, बैटरी को जोड़ने के लिए कुछ क्लिप्स हैं, कुछ तारे हैं। तो इनकी सहायता से मैं अब इन तीनों प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ूंगी। यहाँ पर एमीटर भी हमारे पास है और वोल्ट मीटर भी हमारे पास है। अब जानते हो बच्चों, एमीटर को कौन से क्रम में जोड़ा जाता है? एमीटर को हमेशा परिपथ के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्टमीटर को वोल्टमीटर को परिपथ के साथ समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो मैं यहाँ पर एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ने वाली हूँ और वोल्टमीटर को समांतर क्रम में, और जो परिपथ तैयार होगा उसमें हम इस बैटरी की सहायता से, जिसका नाम मैंने E1 रखा है, यहाँ पर मैं धारा प्रवाहित करूँगी और देखेंगे कि इस श्रेणी क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध क्या ज्ञात हो रहा है। तो इन तीनों प्रतिरोधों को सबसे पहले हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, जैसा कि मैंने बताया था बच्चों आपको। ये पहले वाला सिरा है, इसको हम खाली छोड़ देते हैं, ठीक है। आर वन के दो सिरे हैं, ए और बी। पहले सिरे को हम खाली छोड़ देते हैं। इसका जो अंतिम सिरा है उसको हम are to के प्रथम सिरे से जोड़ने वाले हैं। ये हमारे पास क्लिप है बेटा, इसको हम क्रोकोडाइल क्लिप कहते हैं। तो इसको मैं बी सिरे से जोड़ रही हूँ और यहाँ पर मैंने are to के सी सिरे से जोड़ा है। तो ये लगातार एक के बाद एक जुड़ गए हैं दोनों। अब इसी प्रकार मैं दूसरा प्रतिरोध are to उसके डी छोर को, डी सिरे को, मतलब अंतिम सिरे को मैं आर थ्री के प्रथम सिरे से जोड़ती हूँ इस क्लिप की सहायता से। अब देख सकते हैं बच्चों, ये तीनों प्रतिरोध लगातार एक के बाद एक श्रेणी क्रम में जुड़ चुके हैं।
अब हमारे पास ये वोल्ट मीटर है। इस वोल्ट मीटर को इन दो तारों की सहायता से मैं इन प्रतिरोधों के साथ समांतर क्रम में जोड़ती हूँ। इसके लिए मैं इस प्रतिरोध R1 के ए सिरे में एमीटर का, वोल्ट मीटर का एक सिरा जोड़ती हूँ और इस R3 तार के R3 प्रतिरोध के F सिरे में वोल्ट मीटर का दूसरा सिरा जोड़ती हूँ। इस प्रकार ये वोल्ट मीटर इन श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधों के साथ समांतर क्रम में जुड़ गया है। अब हम अमीटर जोड़ेंगे। अमीटर हमेशा बच्चों परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो यहाँ अमीटर से आने वाली धन सिरे से जो तार है उसको मैं इस एफ सिरे से जोड़ देती हूँ और इस अमीटर का एक सिरा मैंने खाली रखा है ताकि मैं इसे बैटरी से जोड़ूं और इसमें धारा को प्रवाहित कर सकूं। अब ये हमारे पास बैटरी E1 है। अब इसे भी मुझे परिपथ में जोड़ना है जिससे कि इस परिपथ में धारा प्रवाहित हो सके। हमारे पास एक और तार है जिसमें से मैं बैटरी के धन सिरे को इस प्रतिरोध R1 के ए सिरे से जोड़ देती हूँ। इस प्रकार हमारा परिपथ पूर्ण हुआ। अब इसमें धारा को प्रवाहित करना है। अब इस धारा को मैं इस बैटरी की सहायता से प्रवाहित करती हूँ। उसके लिए मैंने इस एमीटर के ऋण सिरे को खाली छोड़ा था। अब मैं इसको बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ूंगी जिससे कि इस परिपथ में धारा प्रवाहित होने लगेगी और उसके बाद फिर हम एमीटर और वोल्टमीटर दोनों के मान को नोट करेंगे। तो बच्चों, मैं इसे बैटरी के ऋण सिरे के साथ जोड़ती हूँ। देखो बच्चों, हम देख सकते हैं कि इस एमीटर में और वोल्टमीटर में दोनों में हमको मान प्राप्त हो रहे हैं। एमीटर में हमको एक एम्पियर का मान प्राप्त हुआ है और वोल्टमीटर में हमको 0.5 वोल्ट का मान प्राप्त हुआ है। अब हमको R ज्ञात करना है तो हम V को I से भाग देंगे। यदि मैं 0.5 को 1 से भाग देती हूँ तो इस परिपथ का, जिसे मैंने प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा है, उस परिपथ का तुल्य प्रतिरोध मुझे 0.5 ओम प्राप्त होगा। तो बच्चों, अभी हमने श्रेणी क्रम में जोड़ के इस परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कर लिया। अब हम इसको दूसरे तरीके से जोड़ते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, हम इसको दो तरीके से जोड़ सकते हैं। पहले हमने इसे कैसे जोड़ा था? लगातार एक के बाद एक, पहले वाले प्रतिरोध के अंतिम सिरे को दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से, और क्रम बनाई थी। अब हम इसमें सारे प्रतिरोधों के प्रथम सिरे को एक साथ जोड़ते हैं और अंतिम सिरे को एक साथ जोड़ते हैं। जब हम सारे प्रतिरोधों के प्रथम सिरे को एक साथ जोड़ते हैं और अंतिम सिरे को एक साथ जोड़ते हैं तो जो क्रम तैयार होती है उस क्रम को हम समांतर क्रम कहते हैं। तो बच्चों, हम इस प्रतिरोध को अब समांतर क्रम में जोड़ के देखते हैं। इसके लिए मैंने इस R1 से निकले वाले तार को देख सकते हैं, ए सिरे के तार को मैं सी के साथ जोड़ रही हूँ are to के, और are to के इस सी सिरे को मैं आर थ्री के ई सिरे के साथ इस तार की सहायता से जोड़ रही हूँ। अब आप देख सकते हैं बच्चों, इन तीनों प्रतिरोधों के प्रथम सिरे ए, सी और ई एक साथ जुड़ चुके हैं। अब इनके दूसरे सिरे बाकी हैं, अंतिम सिरे, तो इनको भी मैं तार की सहायता से जोड़ सकती हूँ। यहाँ आप देख रहे हो आर वन का बी सिरा, इसे मैं are to के डी सिरे के साथ जोड़ देती हूँ, और आर थ्री का एफ सिरा, इसे भी मैं are to के डी सिरे के साथ जोड़ देती हूँ। तो आप देख सकते हो बच्चों, यहाँ पे बी, डी और एफ तार की सहायता से एक साथ जुड़ चुके हैं। इनके प्रथम सिरे एक साथ जुड़े हैं और इनके अंतिम सिरे एक साथ जुड़े हैं। यहाँ पर इन योगों में आप देख सकते हैं एक कॉमन पॉइंट सी मिल रहा है और यहाँ पर अंतिम छोर में कॉमन पॉइंट हमको डी प्राप्त हो रहा है। अब इस कॉमन पॉइंट में ही मैं वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ देती हूँ। इस वोल्ट मीटर से भी इस निकली धन सिरे की तार को मैं सी के साथ जोड़ देती हूँ और इसके ऋण सिरे से निकली तार को मैं डी के साथ जोड़ देती हूँ। इस प्रकार इन प्रतिरोधों के साथ ये वोल्ट मीटर समांतर क्रम में तार की सहायता से जोड़ चुकी हूँ। अब अमीटर जोड़ती हूँ। अमीटर के इस धन सिरे को भी मैं उसी कॉमन पॉइंट अंतिम सिरे के मतलब डी के साथ जोड़ देती हूँ। इस अमीटर का ऋण सिरा बच्चों मैंने खाली रखा है और इसको मैं बैटरी के ऋण सिरे के साथ जोड़ूंगी ताकि इस परिपथ में धारा को प्रवाहित कर सकूं। तो इसे हम खाली छोड़ देते हैं। अब इस बैटरी के ई वन बैटरी जिसे मैंने धारा प्रवाहित करने के लिए यहाँ लगाया है, इसके धन सिरे को भी मैं इस प्रथम सिरे के कॉमन पॉइंट सी के साथ जोड़ देती हूँ और ये परिपथ हमारा पूर्ण हो चुका है। हमने यहाँ वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ दिया है और एमीटर को श्रेणी क्रम में। अब इस अमीटर का जो ऋण सिरा खाली था इसको मैं इस बैटरी के ऋण सिरे के साथ जोड़ूंगी और इस परिपथ में धारा को प्रवाहित करूंगी और धारा को प्रवाहित करते ही अमीटर का मान और वोल्ट मीटर का मान दोनों हम नोट करेंगे। तो बच्चों इसको जोड़ते हैं। मैंने इसको ऋण सिरे के साथ जोड़ दिया। अब देख सकते हैं बच्चों, अमीटर में भी मान मिल रहा है हमको और वोल्ट मीटर में भी मान प्राप्त हो रहा है। अमीटर का मान हमें कितना प्राप्त हुआ? अमीटर का मान हमें एक एम्पियर प्राप्त हुआ। और आप देख सकते हैं बच्चों वोल्ट मीटर में कितना मान प्राप्त हो रहा है। वोल्ट मीटर का मान तो बच्चों घट गया है। कितना प्राप्त हो रहा है हमको? 0.25 वोल्ट।
अब मैं इस क्रम के तुल्य प्रतिरोध को निकालना चाहूँ तो मुझे V को I से भाग देना पड़ेगा, जैसा कि ओम का नियम कहता है। तो मैं 0.25 को यदि 1 एम्पियर से भाग देती हूँ तो इस परिपथ का तुल्य प्रतिरोध मुझे ज्ञात होता है 0.25 ओम। ये क्या बच्चों, हमने देखा कि जब हम श्रेणी क्रम में जोड़ रहे थे तो तुल्य प्रतिरोध 0.5 एम ओम प्राप्त हुआ था, जैसा हमने नोट किया था। और जब हमने समांतर क्रम में जोड़ा तो प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध हमको 0.25 ओम प्राप्त हो रहा है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि यदि हम श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ते जाते हैं तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है, और यदि हम समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो प्रतिरोध का मान घट जाता है।
विद्युत धारा।
प्रश्न में हमें यह एक विद्युत परिपथ दिखाया गया है। इस परिपथ के लिए हमें परिपथ का तुल्य प्रतिरोध और परिपथ में प्रवाहित कुल विद्युत धारा ज्ञात करनी है। हम देख सकते हैं इस विद्युत परिपथ में R2 और R3 जो प्रतिरोध है वो समानांतर क्रम में है और R2 R3 के साथ R1 जो है वो श्रेणी क्रम में है। साथ ही R1 का मान है सात ओम, R2 का मान आठ ओम, R3 बारह ओम और विभवांतर जो दिया है वो हमें छः वोल्ट दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम परिपथ में परिपथ के लिए तुल्य प्रतिरोध जो है वो ज्ञात कर लेते हैं। परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। तो हमें प्रश्न में परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सबसे पहले R2 और R3 का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना होगा। यदि हम इसके तुल्य प्रतिरोध को R से प्रदर्शित करें तो संबंध होगा एक बटे आर बराबर एक बटे are to धन एक बटे आर थ्री. चलिए इनके मान रख लेते हैं। तो एक बटे आर बराबर हमको मिलेगा are to का मान आठ ओम यानी कि आठ और आर थ्री का मान है हमारे पास बारह। तो इसे हल करने पर हमें मिलेगा एक बटे आर बराबर, यहाँ पर हम लिख सकते हैं तीन धन दो बटे चौबीस, जिसको हल करने पर हमें मिलेगा पाँच बटे चौबीस। और इस प्रकार हम आर का मान ले सकते हैं। आर का क्या मान हो जाएगा? चौबीस बटे पाँच। और ये हो गया हमारे पास चार दशमलव आठ ओम।
चलिए आगे हल करते हैं। हमने देखा कि R2 और R3 का जो तुल्य प्रतिरोध है वो हमको मिला, R का मान मिला है चार दशमलव आठ ओम। तो इस नए परिपथ में आप देख सकते हैं कि R2 और R3 का जो तुल्य प्रतिरोध है उसको हम R से प्रदर्शित कर रहे हैं, तो इसका मान हमको कितना मिल गया, चार दशमलव आठ ओम। अब इसमें आप देखिए कि R1 और R जो है वो श्रेणी क्रम में है, तो इनका तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना होगा, यदि हम इसके तुल्य प्रतिरोध को R डैश से व्यक्त करें तो R डैश बराबर हमको मिलेगा R1 धन R, और R1 का मान कितना है सात ओम, तो हम लिख सकते हैं सात, और R का मान हमने निकाला है चार दशमलव आठ ओम, यानी कि हमें मिलेगा ये मान ग्यारह दशमलव आठ ओम के बराबर। इसलिए अब हम कह सकते हैं कि जो परिपथ है, परिपथ का तुल्य प्रतिरोध हमें प्राप्त हुआ है बराबर ग्यारह दशमलव आठ ओम। इस प्रकार प्रश्न का पहला भाग जो है वो हल हुआ। चलिए अब हम प्रश्न का दूसरा भाग हल करते हैं, जिसमें हमें ज्ञात करना है परिपथ में प्रवाहित कुल विद्युत धारा। तो परिपथ में प्रवाहित कुल विद्युत धारा को ज्ञात करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। देखिए यहाँ पर हमें ये सिक्स वोल्ट का विभवांतर दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं विद्युत बैटरी द्वारा परिपथ में कुल विभवांतर V बराबर कितना है, छह वोल्ट, और तुल्य प्रतिरोध परिपथ में कितना है, तुल्य प्रतिरोध परिपथ में हमने अभी पिछली जो गणना की है वो हमें कितना मिला था, ग्यारह दशमलव आठ ओम। साथ ही ओम के नियम से हम जानते हैं, ओम के नियम के अनुसार V बराबर होता है आर आई, जहाँ V विभवांतर है, आर प्रतिरोध और I जो है वो विद्युत धारा है। तो इन सभी का हम यहाँ मान रख लें तो वोल्ट विभवांतर जो है वो हमको कितना है? छः वोल्ट। प्रतिरोध, जो तुल्य प्रतिरोध हमने कैलकुलेट किया था वो है ग्यारह दशमलव आठ और आई का मान हमें ज्ञात करना है। तो मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ छः बराबर ग्यारह दशमलव आठ गुणित आई। चलिए आगे देखते हैं। V बराबर आर आई में मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ है छः बराबर ग्यारह दशमलव आठ गुणित आई। तो अब आई का मान ज्ञात करने के लिए हम इसे लिख सकते हैं छः बटे ग्यारह दशमलव आठ, यानी कि इसका मान हमें प्राप्त होगा शून्य दशमलव पाँच शून्य आठ एम्पियर। तो इस प्रकार विद्युत धारा जो प्रवाहित हो रही है उसका मान हो गया शून्य दशमलव पाँच शून्य आठ एम्पियर। इस प्रकार प्रश्न हल हुआ।